यह उसके ओपर चल रहे हैं तो बड़ा अजीब सा फील हो रहे हैं लेकिन एक अच्छा एहसास है मुझे बहुत बढ़ादा पसंद है और एक और चीज इस में टा रहा हूं तीन तो यह रहे और किदर है और यह रहे यह दो और हमें मिल गए यह रहे हैं यह साथ ही गूं रहे और उसको हम सुबा से ढूंड रहे थे और हमको मिल गए हमारे गार्डन में एक ऐसा जानवर जो ना तो मैमल है ना ही रेप्टाइल है ना कुल परिंदा है और एक ऐसा जानवर है जिसे हम कहते हैं इन वर्टीबरेट वैनि जिसके अंदर बैक बोन नहीं होती और वह हमने लुंडा है हमारे इस गार्डन में से और वह मैं आपको दिखाता हूं जानवर यहीं है अगर आपको भी नजर नहीं आ रहा तो आप जरा गौर कीजिएगा यह देखें जी यह है स्नेल्स और यह देखें जी बिलकुल लाइव स्नेल है यह इस वक्ट चल रहा है और यह दे जादा है कि मैं इसनेल्स को यह से कलेक्ट करूं और हमारे रेप्टायल रूम के अंदर में टैंक रैडी करूं और इनको वहां ले जाके हम पाले इनके ब्रीट करा हैं मुझे याद है कि पहले इस गार्डन के अंदर हमने जो है एक यह दो हिस्तों चोड़ देंगे तो आरे यह तो टोटल यह 3 है एक डो तीन ठीक है यह देखें यह जो यह तरन हो रहा है और यह मैं आपको करीब से दिखाओं यह देखें यह कम्म्यूकेट करते हैं अपने इन एंटीना से और एक उठाने की कोशिश करता हो अंदर ना भाग जाएक जैसे इसको उठाते हैं त इत्स व yapmışको है तो इद डूंड देंगे तो बहुति सारे कम और के छिब के में बेंगें साथ चिपके में कि तो वह में मिलेऊ मैं बिलकुल जन्दा ए और अभी इतना ब्रड़ा अज्ड़ा तो अबी पहले तो इस घारटन में चाहिए और दून्ते कितने इसमेल मिलते हैं तो चले बाई रिजवान कलेक्शन शुरू करते हैं यह जबरदस हमें यह स्नेल हमने कलेक्श कर ली है यह हमारे गार्डन में से हमें मिले है और एक यह मिला यह बहुत जाइंट है लेकिन मुझे ऐसा लग रहा है यह वाला जो स्नेल है यह मर चोगा है क्योंकि इसको अमने पानी में रख दिया है और जो भी जिन्दा होंगे ना तो उनके अंदर है यह एक चीज नजर आएगी आपको उनकी जो अंदर की जो बोडी होती ना वह आपको नजर आएगी लेकिन ये पानी यह देखे जो इसकी बड़े वाली की नहीं नजर आ रही है इसमीन मोस्ट प्रॉबली एड़ उचो इसला यह है कि मैं चारत है यहां से सारी मूव ओन हो जाए ताकि यहां पर मरें नहीं क्योंकि इस गार्डन के नहीं थोड़े से हम बनाना से प्रीज बगरा लगा रहे हैं और फिलहाल इनको यहां से हटाना ही पड़ेगा तो यह जो शुरू में जो हमें नजर आयता है उनको तो मैंने यहीं छोड़ दिया उनको नहीं उठाए तो इसमें से एक को उठाते हैं जड़ा अपने हातों पे तो रखे देखें कि कैसा फील होता है और एक स्नेल कैसा लगता है यह आगया है बहुत ही क्यूट है कमाल जबर्स इस वक्त मैंने अपने हाथों पे यह दो बड़े क्यूट से स्नेल रख दी हैं और एक यह रह यह देखें अपने यह अन्स निकाल के बैठा हुआ है यह इन वर्टीबरेट्स होते हैं और कमाल के बाद यह है कि इनकी जो है वह 40,000 से ज बड़ेटें उसको खाल लेते हैं और उठाए जाने पर यह कुछ सुसूट कर लेते हैं और बड़ी चिप-शिपी सी होती है इस पर मेरे हाथ के बड़ा चिप-चिपा फील हो रहा है ऐसा लगए इसे खुझली हो रही है यह उसके ओपर चल रहे है तो बड़ा जीब सफील लेकिन एक अच्छा एसास है, मुझे भी बहुत जादा पसंद है, और एक और चीज, इसकी कुछ स्पीशी ऐसे जो युनिसेक्स होती है, यह अपने आपको मेल फीमेल में कनवर्ट कर लेते हैं, और बहुत सारा अंडे दे देते हैं, इस तरह के पत्तों के आसपास, और इनक इस नहीं बड़े हो जाती है, लेकिन यह वाले खेर इससे डबल आप दा साइज हो सकते हैं, फिलहाल इसको यह देखें, जी मेरे हाथ के उपर पसीना एक तो आ रहा है मुझे सर पे, यह देखें कुछ चिप चिपा से इसने जो एना यह फ्लूइट छोड़ा, तो यह जो ह बस इसी तरह करेंगे, तो गर्मी बहुत जादा बढ़ गई है, अंदर चलते हैं, इनके लिए भी गर्मी बहुत जादा खतरना है, जादा दूब लगने जाने पर यह जाते हैं, तो उनको थोड़ा सा एक वेट इन्वार्मेंट से दो तो रिजवान जल्दी से बॉक्स मे यह भी तो घूब रहा है, एक यह बहुत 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 अराम से चल रहा है, यह देखें, कितना मजे का लग रहा है, और अजीब साहि अंदर ऐसा लगता है, जैसे शैल के अंदर से कोई अलगी एक एलियान टाइप की ज़ए वह चीज नेकली है, यह एक चल रहा है, इसको अब हम शिफ्ट करते हैं अपने रेप्टाइल रूम में लेट्स गो यह हमारा जो टैंक है इसको हमने खाली कर लिया अब इसको इन स्नेल्स के लिए हमें जो है वह भैतर बनाना तो इसके लिए में तोड़ी से मिट्टी थोड़ी से प्लांटेशन थोड़ी सा पानी इस सब क इसके बाद थोड़ी सी मॉइस्ट्य करेंगे थोड़ी से पत्ते डालेंगे ताके इसका एक नैश्रल हैबिटेट कर लिया अब इनको अंदर जागे लगाते हैं पानी एड़ोगा अच्छी तके अच्छी युमिडिटी अच्छा मॉइस्ट्य करियेट हो सके इसके अंदर है और बहुत जितनी देर में रिडि हो रहा है और में क्या हुआ हमने इस और दो कि यह सिर्गास के लिए और इसके स्नेल हम भूबार आंके कोशिश नंडे कर रहे हैं ठोड़ी धेर के नक्षा जो है वो चेंज हो चुका है और ये कुछ इस तरीके से नजर आ रहा है इसके नमने कुछ छोटे-चोटे से पौदे लगा दिये कुछ पते वगरा छोड़ दी और मिट्टी को नम कर दिया है थोड़ा सा स्प्रे मॉश्चर क्रेड़ करें अब हम बारी-बारी जो है हम इनका पूरा ख्याल रखेंगे तर कुछ यूवीक्स तक हमारे मेमान होंगे पानी की विए दरवेता है यह देखें यह उपर तक चड़ी है यह वहला और वाकि सारे जो है वह एंज्वाइ कर रहे है और हम इनकी केर इंशालल अच्छे तरीके से करेंगे तो बस इसके नब पानी अर्ट करते है और बहुत ही प्यारा सा सेट अप रेड़ी है हमारे स्नेल्स का यह शीशे में भी चड़ना है भाई तो यह हमारी पूरी स्नेल्स की फैमिली और यह इसके लावा हमने क्या किया है कि मैंने एक एक स्पारीमेंट किया है दो जो है वो मैंने हमारे गार्डन में वाफिचोड लिए कौन से गार्ड़न में मुझे छीचले बोजी के पास है उधर मैंने छोड़ दी हम कंपैरिजन करेंगे कि कौन से वालों का चाराइज बहुत एक महीने बाद जागे उनको डोलेंगे तो दो स्नेल वो सामने ले गार्डन में छोड़ दी तो किसी भी विलॉग के अंदर जो है मुसको कवर कर लेंगे तो यह इन वर्टी ब्रेट्स जो है वो मैंने मेरा शॉग के पालना मैंने मील वर्म भी पाले हैं और इसके लाब आज इनके बारे में कोई नॉलिज लेनी है तो आप जो हमें दे सकते हैं अभी हम इसको खाने के अंदर जो फूर्ट जा लेंगे थोड़ी देर के अंदर जो ही उसको भी खाना शुरू करते हैं और मैं इनकी आपको अब्डेट्स देता रहूंगा तो थैंक्यू सो मच अलाफि